मैं सऊदी अरब में एक अरबी के बच्चे को संभालती थी। रात को घर जाने लगती तो अरबी मालिक कभी मुझे दो हज़ार, कभी तीन हज़ार रियाल मुझे पकड़ा देता। महीने बाद तनख्वाह भी अच्छी खासी मिलती। एक रात अरबी की बीवी नाराज़ होकर उसके घर से चली गई। अरबी ने मुझे घर पर रोक लिया। मेरे होश उड़ गए। उस रात अरबी ने मेरे साथ, मैं और मेरा पति सऊदी अरब में रहते थे। हम दोनों ही बीए पास थे, इसलिए मेरे पति को एक फैक्ट्री में वर्कर की नौकरी मिल गई। लेकिन उनकी तनख्वाह इतनी नहीं थी कि घर का गुजारा बसर अच्छे से होता। इसलिए मैं भी एक अरबी के घर उसके बच्चे की केयर टेकर के तौर पर ख्याल रखने लगी। वह अरबी जो बहुत अच्छा इंसान था, उसने मेरी तनख्वाह भी अच्छी रखी थी। जब मैं अपने पति को इस नौकरी के बारे में बताया तो वह बहुत खुश हुआ। कहने लगा, अगर हम दोनों मिलकर मेहनत करेंगे तो घर के खर्चे के अलावा कुछ पैसे जमा भी हो जाएंगे। मैं भी दिन भर खाली ही होती थी, इसलिए घर के सारे काम सुबह ही निपटा कर मैं उसे अरबी के घर चली जाती थी। उसके दो बच्चे छोटे-छोटे और जुड़वा थे, एक बेटी और एक बेटा, दोनों एक साल के थे। उसकी बीवी बच्चों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती थी, इसलिए उन दो बच्चों की पूरी जिम्मेदारी मेरे सिर पर थी। मैं रात आठ तक अरबी मालिक की घर पर रहती थी। उन बच्चों की पूरी जिम्मेदारी मुझ पर थी, इसलिए मैं सुबह एक से लेकर शाम के आठ बजे तक उनके घर पर रहती। मुझे हैरत होती थी कि एक माँ होते हुए भी उसे अरबी के बच्चों को देखने तक नहीं थी। बच्चों को खिलाना पिलाना, उनका डायपर चेंज करना, सबका ख्याल रखना, यह सब मेरी ही जिम्मेदारी थी। वैसे भी मालकिन सख्त में मिजाज की थी और मुझे भी गुस्सा करती थी, ज़्यादा बात नहीं करती थी मुझसे। अभी उनके घर कुछ ही दिन हुए थे काम करते हुए। मैं उसे औरत की मिजाज को अच्छी तरह समझ गई थी कि वह हर वक्त नौकरों पर चीखती चिल्लाती हुई नज़र आती थी और किसी से ज़रा सा भी काम ख़राब हो जाता तो उस पर चिल्लाने लगती। अगर मालिक घर आते तो उनसे भी ज़रा सी बात पर शोर मचाने लगती। मैंने यह बात महसूस की थी कि मालिक अपने बच्चों से बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन उनकी बीवी शायद अच्छी नहीं मिली थी। मालिक जब भी अपने काम से घर वापस आते तो सबसे पहले बच्चों के कमरे में आते। मैं बच्चों के साथ ही बिज़ी रहती थी, इसलिए पहले दरवाजे पर दस्तक देते, मैं फ़ौरन से ठीक होकर बैठ जाती, फिर ही वह दरवाज़ा खोलते थे। फिर अपने बच्चों को प्यार करते, मुझसे भी पूछते थे, बच्चों ने तंग तो नहीं किया, उन्होंने खाया पिया तो ठीक से है ना? वह अरबी पूरे दिन की बच्चों की रूटीन मुझसे पूछता था। मैं भी उस अरबी मालिक को सारे दिन का रूटीन बता देती थी। एक रात को जब मैं घर जाने लगी तो वह कहने लगा कि एक मिनट रुको। फिर उसने अपनी जेब से पर्स निकाला और मुझे हज़ार रियल पकड़ा दिए। यह देखकर मैं हैरान सी रह गई थी। हालांकि उसने मेरी तनख्वाह बहुत अच्छी रखी थी और हज़ार रियल कम पैसे नहीं होते। मैंने एक नज़र मालिक की तरफ देखा था। मेरी आंखों में हैरानी थी। कहने लगे, यह रख लो, तुम्हारे काम आएंगे। मैंने कहा, नहीं मालिक, आपने जो तनख्वाह तय की है वह भी काफ़ी है। मेरी बात सुनकर वह हल्का सा मुस्कुराया और कहने लगा, मैं अपनी खुशी से दे रहा हूँ, यह रख लो। वह पैसे मैंने पकड़ लिए और अपने पर्स में रख दिए। मैं फिर जाने लगी। जैसे ही दरवाजे तक पहुंची तो मुझे कहने लगा, बात सुनो। मैंने कहा, जी। वो कहने लगे कि इस बात का ज़िक्र अपनी मालकिन से मत करना, उसे मत बताना कि मैंने तुम्हें हज़ार रियल दिया है। मैं कुछ देर तो इस बात को सुनकर सोच में पड़ गई थी। फिर मैंने हाँ में सिर हिला दिया और कमरे से बाहर निकल गई। लेकिन न जाने क्यों उस रात में बड़ी बेचैनी हो रही थी। एक तो मालिक का मुझे हज़ार रियल देना और दूसरा इस बात का कि मालकिन को छुपाने से कहा। यह दोनों बातें ही मेरे दिमाग में उलझन का काम कर रही थी। फिर मैंने कहा कि शायद मालकिन ज़रा गुस्से वाली हैं, इसलिए अरबी मालिक को मना करती होंगी कि पैसे देने से, चलो अगर उसने दे दिए तो कोई बात नहीं। मैंने वह पैसे संभाल के रख दिए, लेकिन मेरी हैरत ही इंतहा उस वक्त में न रही जब दूसरे दिन मालिक ने मुझे दो हज़ार रियल दिए थे। इस बार तो मेरा दिल शक से गिरफ्त होने लगा था। आखिर मालिक मेरे साथ इतनी मेहरबानी क्यों कर रहे थे? मैंने वह दो हज़ार रियल भी वापस पकड़ लिए। मैंने कहा, मुझे यह नहीं चाहिए।
आप क्यों मुझे रोज़ रोज़ इतने पैसे दे रहे हैं? मैंने फटाफट से अपनी चादर को सही किया था, क्योंकि वह मेरे चेहरे को बड़े गौर से देख रहे थे। कहने लगे कि आप मेरे बच्चों का ख्याल रखती हैं, इसलिए मैंने कहा यह मेरी ड्यूटी है और इससे पैसे भी मैं लेती हूँ। बहरहाल मैंने उस दिन उस शख्स से कोई पैसे नहीं लिए और वापस घर आ गई। लेकिन अगले ही दिन जब मैं बच्चों को संभालने के लिए गई तो मैंने देखा कि मालिक अपने काम से बाहर नहीं गया था, बल्कि घर पर ही था और अपने बच्चों के पास ही था। जब मैं आई तो मुझसे कहने लगा कि इतनी देर से आई हैं आप, आपको पता है मेरे दोनों बच्चों को बुखार चढ़ा हुआ है। उसके लहजे में फ़िक्रमंदी थी और थोड़ा लहजा सख्त भी था। मैंने घबरा कर जब घड़ी की तरफ देखा तो पूरा एक बज रहा था और मैं उसी वक्त आती थी। मैंने कहा, मैं तो अपने वक्त पर आई हूँ। फिर वह मुझसे कहने लगा कि इसी चीज़ के तो आपको पैसे दे रहे थे कि आप मेरे बच्चों का ख्याल ज़्यादा रख के कर दें। देखिए, सुबह से उनको बुखार है, उनकी माँ को तो उनकी परवाह नहीं करती हैं, लेकिन मैंने आपको नौकरी पर रखा है ताकि मेरे बच्चों की अच्छे से केयर हो सके, इसलिए नहीं कि आप एक बारह पर आएँ और मेरे बच्चे यहाँ पर बीमारी में रोते रहें। एक बच्ची तो सो रही थी, लेकिन उसका जो छोटा बेटा था वह रोए जा रहा था। मैंने फटाफट से उसे मालिक से लेकर अपनी गोद में पकड़ा। दोनों बच्चे मुझसे बहुत ज़्यादा लगाव रखते थे। जैसे ही वह बच्चा मेरी गोद में आया वह बिल्कुल खामोश हो गया। मैंने उसे सीने से लगाया तो वह तप रहा था। मैंने उसके माथे को चूमा। मैंने कहा कि आपको मेरा इंतज़ार करने की बजाय बच्चों को डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए था। देखो तो सही बच्चों को कितना बुखार है। मेरी बात सुनकर उसने अपने माथे पर हाथ मारा था और कहा, मेरी अक्ल काम नहीं कर रही थी, वाकई मुझे तो इन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए था। फिर उसने सोई हुई बेटी को गोद गोद में उठाया और मुझसे कहने लगे कि चलो मेरे साथ में, इन्हें डॉक्टर को दिखा दूँगा। यह सुनकर मैं कुछ चौंक सी गई। मैंने कहा, आप मुझे क्यों ले जा रहे हैं? आप मालकिन को लेकर जाइए, वह माँ है और माँ बेहतर बता सकती है। मेरी बात पर वह ज़रा सा मुस्कुराए थे।
कहने लगे कि माँ ऐसी होती है जैसी कि मेरी बीवी है, इसे तो पता तक नहीं कि बच्चों को कौन सी दवाई सूट करती है और कौन सी नहीं, और दवाई तो आपने उन्हें पिलानी है, ख्याल भी आपने रखना है, तो बेहतर होगा कि आप मेरे साथ चलें। मैं मालिक के साथ जैसे ही कमरे से बाहर निकली तो मालकिन बाहर लॉन्च में बैठे टीवी देख रही थी, साथ ही चाय भी पी रही थी। मुझे मालिक के साथ बाहर जाते देख तो मुझे बुलाने लगी, कहने लगी, कहाँ जा रहे हो, अब बच्चों को क्या हुआ है? मेरे बजाय मालिक ने अपनी बीवी को जवाब दिया। कहने लगे, तुम्हें नहीं मालूम, तुम्हारे दोनों बच्चों को बुखार है, उन्हें डॉक्टर के पास ले जाकर रहा हूँ, तुम्हें चलना है तो चलो साथ। यह बात सुनकर मालकिन के चेहरे पर गुस्सा आ गया था। कहने लगी, ना बाबा ना, मुझे नहीं संभाले जाते बच्चे, तुम्हें शोभता। यह कहकर वह दोबारा से टीवी के चैनल चेंज करने लगी। मैं इतना हैरान था उस औरत पर कि एक माँ होते हुए उसका जवाब इतना सख्त लहजा था। मैंने बहुत सी लापरवाह लड़कियाँ देखी हैं जो शादी के बाद और बच्चे होने के बाद बच्चों के मामले में ज़िम्मेदार हो जाती हैं। यह कैसी माता है जो बच्चों के लिए कोई तड़प नहीं थी। मालकिन बेहद खूबसूरत थी, लेकिन उसे बच्चों की ज़रा भी परवाह न थी। पिछले दो महीने से मैं उनके बच्चों को संभाल रही थी और मैंने देखा था कि वह मालिक की बीवी हमेशा खुद को ही सजती संवरती रहती थी। कभी नौकरों से अपने नाखून कटवाती थी, कभी अपने हाथ पैरों की मसाज करवाती, कभी सर पर तेल लगवाती थी। हर वक्त उन्हें अपनी ही परवाह रहती थी। दोनों मासूम बच्चों को बुखार था। पूरा दिन मैं बच्चों के साथ रहती थी। एक को दवा देती तो दूसरा रोने लगता, दूसरे को सुला देती तो पहले वाला कोई न कोई कमरे में बड़ी चीज़ ख़राब कर देता। बुखार में दोनों बच्चे चिड़चिड़े हो गए थे और ज़िद्दी भी हो गए थे, वरना तो मेरी बात मान लेते थे, लेकिन आज तो जैसे तंग ही किया जा रहा था। मैं रात तक बिल्कुल थक चुकी थी। जैसे ही मालिक आए तो मैं जाने की इजाज़त मांगी तो मुझे कहने लगे कि यह बात सही तो नहीं लग रही है, लेकिन मैं भी मजबूर हूँ।
अगर आप आज ही की रात मेरे बच्चों के साथ रह लो तो मैं आपका मुझ पर बहुत बड़ा एहसान होगा। मैंने कहा कि मैं कैसे रह सकती हूँ, मेरा पति नौ बजे वापस आ जाता था और मुझे खाना देना होता है। यह सुनकर मैंने देखा कि मालिक के चेहरे पर अजीब से अंदाज में कहने लगे, आप क्या शादीशुदा हैं? मैंने कहा। मेरा जवाब सुनकर मालिक का चेहरा बुझ गया। फिर एकदम से उन्होंने अपने चेहरे का रूप बदल लिया। कहने लगे, क्या आप अपने पति से कह दें कि एक रात के लिए आपको यहीं रहने दें, क्योंकि मुझे बच्चों को संभालने का इतना आइडिया नहीं है। रात भर मैं इन्हें कैसे संभाल सकता हूँ? फिर आप उनकी मेडिसिन के बारे में भी अच्छी तरह जानती हैं। मैंने कहा, ठीक है, अपने पति से पूछ लेती हूँ। मैंने मोबाइल निकाला और अपने पति से कहा तो वह कहने लगे कि ठीक है, तुम आज की रात रुक जाओ, मैं खाने पीने का खुद इंतज़ाम कर लूँगा। रात भर में बच्चों को संभालती रही और अगले दिन बच्चे शाम तक भले चंगे हो गए थे। फिर मैं जब वापस जाने लगी तो मालिक ने मुझे पाँच हज़ार रियल पकड़ाना चाहा। मैंने कहा कि आप यह मुझे क्यों दे रहे हैं? वह कहने लगे, आपने मेरे बच्चों को बड़ी मुश्किल वक्त में संभाला है और इस पर आपका हक बनता है, इसलिए इसको इनकार मत कीजिएगा प्लीज़। मैंने कहा कि आप मेरी ममता को पैसे से क्यों तोल रहे हो? हाँ, मानती हूँ यह मेरी सगी औलाद नहीं है, लेकिन मैं हमेशा उन्हें अपने बच्चे की तरह ही समझती हूँ, इसलिए आप अपने पैसे अपने पास रखें, मुझे उनकी ज़रूरत नहीं है। यह कहकर मैंने अपना पर्स पकड़ा और फिर से बाहर निकल गई। मेरी शादी को चार साल गुजर गए थे, लेकिन मेरी कोई औलाद नहीं हुई थी। शादी के फ़ौरन बाद मैं उम्मीद से थी, लेकिन मेरा पति मेरे आगे हाथ जोड़ने लगा, कहने लगा, तुम्हें पता है कि मेरी तनख्वाह इतनी नहीं है और इतनी तनख्वाह में एक बच्चा अफोर्ड नहीं कर सकता। ऊपर वाले के लिए अभी तुम अबॉर्शन करवा लो, जैसे ही हालात ठीक होंगे फिर हम ऊपर वाले से बच्चा ले लेंगे। बच्चों का क्या है, बच्चे तो हो ही जाते हैं। उस वक्त मैं बहुत रोई थी। मैंने कहा था, बच्चा अपना नसीब लेकर आता है, तुम क्यों ऐसा सोचते हो? लेकिन वह मेरे आगे मिन्नत करता रहा, मुझे समझाने लगा, कहने लगा, मैं बहुत तंग हूँ, परेशान हूँ और भी तंग हो जाऊँगा।
तो मुझे समझो उस वक्त मेरे पति सऊदी के अलावा वीज़ा लगाने की कोशिश में लगे हुए थे, इसलिए मैंने उनकी बात मान ली थी। उसके बाद हम सऊदी आ गए थे। तीन साल से मेरा पति काम कर रहा था, लेकिन हालात जैसे थे वहीं पर अटके हुए थे। और हर बात जब मैं यही कहती कि अब हमें औलाद लेनी चाहिए तो वह इनकार कर देता, कहता कि बस एक साल और रुक जाओ, जैसे ही हालात ठीक होंगे तो फिर हम ले लेंगे, हम कौन सा बुढ़े हो गए हैं कि औलाद नहीं हो सकती। वह हमेशा ही टाल जाता था। लेकिन मेरे दिल में था कि ऊपर वाला मुझे औलाद दे दे, इसलिए जब उन दोनों बच्चों को संभालने की ज़िम्मेदारी मुझे मिली तो मैंने यह सब नहीं समझा कि मैं नौकरी कर रही हूँ या वह बच्चे मेरे लिए एक बोझ हैं। मैंने अपनी सारी ममता उन पर न्योछावर कर दी और दिल से उनको संभालती थी। अगले दिन जब मैं काम पर आई तो मैंने देखा मालकिन और मालिक में बहुत झगड़ा हो रहा था। न जाने किस बात पर उन दोनों की इतनी बहस हो रही थी कि मुझे भी डर महसूस होने लगा कि कहीं वे आपस में तलाक ना ले लें। मालिक उससे यही कह रहे थे कि तुम हर वक्त शॉपिंग करती रहती हो या फिर अपने आप को सजाती संवारती रहती हो, एक ही रात को तुम्हें बच्चे को संभालना पड़ता है और वह भी तुम दूसरे कमरे में जाकर सो जाती हो। तुम्हें दूसरे कमरे में जाने से क्या मिलता है? ज़रा भी बच्चों की परवाह नहीं। अगर तुम्हारा यही रवैया रहा तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा। मालिक बहुत गुस्से में चिल्लाते हुए कहते हुए बाहर चले गए। मैं उस वक्त कमरे में सारा शोर सुन रही थी और बच्चे भी उस वक्त शह में बैठे थे क्योंकि चिल्लाने की आवाज़ कमरे तक आ रही थी। सिर्फ मेरा दिल धक धक कर रहा था। जब अचानक से मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला, बड़े ही गुस्से वाले अंदाज में मालकिन मेरे कमरे में आई थी। कहने लगी, चलो छुट्टी है तुम्हारी, यहाँ से निकले। यह कहकर उसने मुझे चुटकी बजाकर बाहर जाने के लिए कहा था। मैं खामोशी से बाहर निकल गई, लेकिन मैं जानती थी कि यह औरत बहुत गुस्से में है, इसलिए कुछ नहीं सुनेगी। मैंने अपना पर्स उठाया और अपने घर चली गई। फिर मैं नहीं जानती कि क्या हुआ।
और क्या नहीं। लेकिन शाम को ही मुझे मालिक का फ़ोन आया। वह मुझे कहने लगे कि फ़ौरन से घर आ जाओ, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी काम है। मैंने कहा, मालिक, इस वक्त तो रात के आठ बज रहे हैं। वह कहने लगे, मुझे आपसे बेहद ज़रूरी काम है, आपका आना बहुत ज़रूरी है, आप फ़ौरन मेरे पास आएँ। मैंने अपने पति को बताया तो कहने लगा, हो सकता है बच्चों को फिर से बुखार ना हो गया हो, चलो मैं तुम्हें छोड़ कर आता हूँ। मेरे पति के पास मोटरसाइकिल थी। वह मुझे मालिक के घर के बाहर ही छोड़कर चले गए। जैसे ही मैंने डोरबेल बजाया तो दरवाज़ा चौकीदार की बजाय मालकिन ने खोला था। मैंने हैरत से देखा तो चौकीदार भी घर में न था। मैंने मालिक से पूछा तो वह कहने लगे कि चौकीदार अपने घर गया है, थोड़ी देर में आ जाएगा, आप अंदर आओ, आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। यह सुनकर मैं मालिक के साथ अंदर चली गई, पर मैं नहीं जानती थी कि अंदर जाते ही मुझ पर कयामत टूट पड़ेगी। जैसे ही मैं अंदर गई, लॉन्च बिल्कुल खाली था। यह देखकर मैं थोड़ा परेशान हुई थी, इसलिए सोफ़े के किनारे पर जाकर बैठ गई। फिर वह सामने वाले सोफ़े पर बैठे अपना सर पकड़कर कुछ सोचने लगे। फिर कहने लगे कि मेरी बीवी दोपहर से अपने मायके जा चुकी है। जब मैं घर आया तो मेरे बच्चे मौजूद नहीं थे। जब मैं अपनी बीवी से फ़ोन पर पूछा तो कहने लगी, मैं बच्चों को साथ लेकर नहीं गई। फिर वह कहने लगी, चौकीदार को भी उसने वापस घर भेज दिया था। जब मैं घर आया तो घर पर कोई भी नौकर मौजूद नहीं था, यहाँ तक कि चौकीदार भी नहीं। मुझे नहीं मालूम कि बच्चों को खुद ले गई या फिर उसने मेरे बच्चों को अगवा किया है। यह कहकर वह फूट फूट कर रोने लगे। कहने लगे, पता नहीं वह मेरे बच्चों के साथ क्या करेगी। फिर कहने लगे कि अगर आप बच्चों को ढूंढने में मेरी मदद कर दें। मैं सोच रही थी कि मैं कैसे मदद कर सकती हूँ, लेकिन यह सुनकर मुझे तो बहुत दुख हुआ था। एक माँ होकर वह क्या खेल खेल रही थी अपनी ही सगी औलाद के साथ। कभी मैं इस बारे में सोच रही थी कि जब पुलिस की गाड़ी ही हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। कुछ ही देर में दरवाजे और दीवारों को छलांग कर पुलिस अंदर आ चुकी थी। मुझे और मालिक को देखकर उसने मुझे गिरफ्तार कर लिया और उल्टे सीधे इल्ज़ाम लगाने लगे। कहने लगे कि आपकी बीवी ने सही कंप्लेंट की थी, आपका इस औरत के साथ चक्कर है, तभी आपने इसे अकेले में बुलाया है। और यह भी कहने लगी कि दोनों बच्चों को भी इस नौकरानी ने ही अगवा किया है। यह सुनकर मैं बहुत परेशान हो, हो गई थी। वह मेरे अरबी मालिक पर भी इल्ज़ाम लगा रही थी। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी। मालिक ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन वह फिर भी मुझे पकड़कर पुलिस स्टेशन ले गए। मैं रोने लगी। मैंने अपने पति को फ़ोन किया, वह भी पुलिस स्टेशन पहुंच गया, लेकिन पुलिस कुछ भी सुनने को तैयार ना थी। मेरा पति उस मालकिन के पास चला गया और उससे कहने लगा कि मेरी बीवी ने आपके बच्चों को अगवा नहीं किया है और ना ही इसका किसी के साथ कोई चक्कर है। मुझे अपनी बीवी पर पूरा भरोसा है, इसलिए उझे उसे आप छोड़ दो। वह कहने लगी, मैं एक ही शर्त पर केस वापस लूँगी कि तुम अपनी बीवी को लेकर यहाँ से कहीं दूर चले जाओ, क्योंकि मेरा पति मुझे यह साफ साफ कह चुका है कि वह मुझे तलाक लेकर तुम्हारी बीवी से शादी कर लेगा, क्योंकि वह मेरे बच्चों को ज़्यादा अच्छा ख्याल रखती हैं। यह सुना था कि मेरा पति भी दंग रह गया। मैं नहीं जानती थी कि मालिक ने ऐसा क्यों कहा, लेकिन मेरा दिल यह सुनकर बहुत गमगीन हुआ। मैं तो उनका भला कर रही थी। मालकिन ने अपना केस वापस ले लिया और मैं अपने पति के साथ वापस अपने गांव आ गई थी। मुझे वह बच्चे बहुत याद आते हैं। जब माँ बाप यूँ लड़ते हैं तो उन बच्चों की क्या परवरिश हो सकती है। किसी ने सच कहा है, जो होता है अच्छे के लिए होता है। शायद इसमें मेरी कोई भलाई थी। यह वीडियो आपको कैसी लगी comment बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन भी प्रेस करें। आपका सहयोग हमारे लिए अमूल्य है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।